नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मेरा नाम है राजमोहन तिवारी। बिहार में लगातार बारिश से कई ज़िले लगातार बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। पिछले कई महीनों से हम देख रहे हैं कि बिहार बाढ़ से ग्रस्त है, त्रस्त है, लेकिन प्रशासन अभी भी चुस्त नहीं दिखाई दे रहा है। खबर अररिया की है, जहां Forbesganj शहर के आसपास के कई इलाके लगातार बारिश में, नेपाल के तराई क्षेत्र में लगातार बारिश हो रही है, जिस कारण से वहां पर बाढ़ जैसी हालात हो गए हैं। सड़कों पर ढाई से तीन फीट पानी चढ़ चुका है, लोगों को पलायन होना पड़ रहा है ऊंची जगहों पर, लेकिन वहां का जो प्रशासन है वो अभी भी शायद सोया हुआ है और वहां के स्थानीय निवासी को, जो स्थानीय निवासी हैं, उन्हें अभी तक कोई सरकार या अधिकारी के तरफ से मदद नहीं मिल रही है। वहां की जनता का कहना है कि अधिकारियों को कई बार सूचित किया गया है, लेकिन अधिकारियों की तरफ से किसी भी प्रकार का सहयोग नहीं मिलने के कारण उन्हें अपने खुद से जुगाड़ किए नाव के सहारे ऊंची स्थानों पर जाना पड़ रहा है, जैसे कि आप विजुअल में देख सकते हैं।
से बेघर हैं, इसको ऊंचा स्थान पर कहीं ले जा करके रखेंगे और क्या करेंगे, कोई सुविधा नहीं है हम लोगों को।
दिक्कत हो रहा है काफी,
बहुत दिक्कत, घर में भी पानी है, आंगन में भी पानी है, कहाँ क्या करेंगे, खाना कहाँ से लाएंगे, क्या खाएंगे, कोई ठिकाना नहीं है।
प्रशासन की तरफ से कोई
कोई सुविधा नहीं, कोई सुविधा नहीं।
Forbesganj समेत नेपाल के तराई क्षेत्र में लगातार बारिश होने से परमान नदी के जलस्तर में वृद्धि जारी है। बाढ़ का तांडव Forbesganj के पिपरा, कुशमाहा, भाग कोहलिया का नया नगर, मजुआ का रानीगंज पोटरी, कमता बलियारी, मजुआ, लहसुनगंज, रमैया, घोड़ाघाट, अमहारा आदि गांव सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित है। Forbesganj खवासपुर मुरबल्ला सड़क मार्ग पर ढाई से तीन फीट पानी बहने से आवागमन बाधित हो गया है। पूर्वी इलाकों के हालात गंभीर रूप लेते जा रहे हैं। लगातार हो रही बारिश से हालात गंभीर होते जा रहे हैं। Forbesganj कुर्सा कांटा सड़क पर गड़ा गांव के समीप लगभग 200 मीटर सड़क बाढ़ के पानी में ध्वस्त हो गया है। इस जगह इस इलाके के लोग जान जोखिम में डालकर नाव के सहारे आवागमन कर रहे हैं। इस जगह जो नाव चल रही है उसमें लकड़ी के हर जोड़ में दरार है, जिस कारण नाव में पानी भर जाता है। नाव चला रहे नाविक ने बताया कि नया नाव है, कई बार अधिकारियों की जानकारी दी गई है, लेकिन कोई देखने वाला नहीं है। जब नाव चलती है तो एक व्यक्ति पानी निकालने का काम करता है। तो नेपाल के तराई क्षेत्रों में लगातार बारिश के कारण अररिया ही नहीं, अररिया ज़िला के अलावा और भी कई ज़िले हैं, जो कटिहार भी है और इसके अलावा नालंदा में भी हमने बाढ़ देखा है, वहाँ भी बाढ़ का प्रकोप बढ़ता जा रहा है, लेकिन प्रशासन अभी तक किसी भी ज़िले में चुस्त नहीं दिखाई दे रहा है। लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। बिहार में विधानसभा का चुनाव है, बाढ़ जरूर एक मुद्दा हमें इस बार दिखाई देगा, क्योंकि इस बार जब बाढ़ आया था एक महीने दो महीने पहले हमने देखा था कि लगभग सत्तर लाख लोग इससे प्रभावित हुए थे। देखना होगा कि क्या बाढ़ में जिस तरह से लोगों को सरकार की तरफ से सहयोग मिला, क्या सरकार के सहयोग से जनता संतुष्ट है और क्या अभी जिस तरह से हालात बनते जा रहे हैं उससे जो का सहयोग दे रही है सरकार, उससे क्या जनता संतुष्ट हो पाती है? क्या बाढ़ बिहार विधानसभा चुनाव में कोई मुद्दा बनता है? क्या जनता इस पर वोट करती है? ये देखने वाली बात होगी। खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। धन्यवाद।